नमस्कार दोस्तों अगर आप अपने घर के पावर कंजम्शन को कम करना चाहते हो specifically आपके जो होम अप्लाइंसे से उनके पावर कंजम्शन को कम करना चाहते हो तागि आपका जो electricity bill है वो कम आए तो इस video को देखते हैं इस video में हम लोग आपको बताएंगे कैसे आप अपने home appliances का power consumption और अपने पूडे घर का power consumption को reduce कर सकते हो तो इस video को पूरा जरूर देखेगा तो विडियो करते हैं शुरू और शुरू करने से पहले अगर आपको products के उपर best deals, offers और discounts चाहिए तो आप हमारे free telegram channel को join कर सकते हो जिसका की link description box में दिया गया है तो इन deals के दोवारा shopping करते वक्त आप पैसा जो है बचा सकते हो तो शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम लोग बताएंगे जो major appliances है जैसे refrigerator, washing machine, air conditioner और अलग-अलग electronics और electrical appliances का जो power consumption है वो कैसे आप घटा सकते हो उसके बाद कुछ और methods भी इसमें हम लोग discuss करेंगे जिसके दोड़ा पूरे खर का जो power consumption है और electricity consumption है वो आप reduce कर सकते हो तो सबसे पहले बढ़ते हैं refrigerator के उपर तो refrigerator में क्या-क्या चीज आपको follow करना है पहले तो आपके refrigerator को आपके cooker, stove या oven के पास नहीं रखना है और कोई भी place जहाँ पे direct sunlight आ रहा है वहाँ पे आपको अपने fridge को नहीं रखना है आपको ये भी ensure करना है कि आपकी fridge के उपर नीचे और चारो और sufficient space है जहाँ पे air circulation हो सके जो fridge का जो door gasket होते हैं वो भी proper condition में होने चाहिए ताकि जब भी आप दर्वाजा बंद करें तो वो properly बंद हो और पूरा जो cool air है वो अंदर रह सके आपके fridge में कभी भी आप excess food मत रखिए क्योंकि अगर आप excess food रखते हो आपके fridge पे क्या जो air vents है अंदर compartments में वहाँ पे obstruction हो जाता है और उसके चलते air circulation ठीक से नहीं हो पाता है इसके चलते compressor को ज़्यादा काम करना पड़ता है uniform temperature maintain करने के लिए जो कि आपकी power consumption को काफी हद तक बरा देता है maintenance fridge का करना बहुत ही जरूरी है especially जो back coils है उसको आपको periodic frequency में checking कराना चाहिए क्योंकि इन coils के उपर dust accumulation हो जाता है और इससे जो convection process है जिससे cooling होता है वो properly नहीं हो पाता है और इसके चलते compressor को ज़्यादा काम करना पड़ता है और उसी के चलते energy consumption और power consumption ज़्यादा बर जाता है अगले बात करते हैं washing machine में आपको क्या क्या चीज़े ध्यान में रखना है अपने जो बिजली का बिल को control करने के लिए तो जब भी आप washing machine को चला रहे हो आप full load में चलाएए क्योंकि आप अगर half load में चलाते हो तो आपको multiple times जो है washing machine को चलाना पड़ता है और उस case में जो electricity consumption है वो काफी जादा हो जाता है और आप जब washing कर रहे हो तो आप normal water या cold water में washing कीजिए आपको water को heat करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जब भी आप water को washing machine के अंदर heat करते हो तो power consumption जो है बर जाता है और आपके washing machine को कभी भी stand by mode में मत रखिए हर समय आप उसको switch off करके रखिए plug points से ताकि आप जादा से जादा electricity बचा सके अगले बात करेंगे AC के बारे में तो AC का temperature है वो 23 से 25 degree centigrade तक ही रखे जादा आगर आप कम करते हो तो वो ही compressor को जादा काम करना पड़ता है अगर आपको जादा गर्मी लग रहा है तो आप थोड़ी दिर के लिए बैट जाईए और अपना जो ceiling fan है उसको भी आप use में रख सकते हो जैसे आपका घर ठंडा हो जाता है उस time में जो है आपको normal temperature जो 23-25 वो सही लगने लगेगा जो windows और doors का edges है उसको properly आपको seal करना चाहिए ताकि air leakages ना हो air leakages के कारण क्या होता है जो AC का हवा है वो बाहर चला जाता है और आपके room में proper cooling नहीं होता है और जब भी आप room से बाहर निकलते हो या आते हो आप door को जादा तर खुला मत छोड़ो क्योंकि जब भी आप door को खुला छोड़ते हो जो है warm air जो है अंदर आ जाता है और ambient temperature को बरा देता है और इसके चलते AC को जादा काम करना पड़ता है तो आपके windows से अगर sunlight आ रहा है तो आप sunlight को block करके रखिए क्योंकि अगर sunlight आ रहा है तो normally आपके room के temperature increase कर देता है तो curtain use कीजिए या फिर कोई भी तरह से sunlight जो है रोक के रखिए जो AC के air filters है वो बहुत important होता है और वो prevent करता है dust accumulation से और AC को smoothly run कराने में भी मदद करता है तो AC का filters है उसको आपको maintenance करना बहुत जरूरी है क्योंकि अगर वो dirty हो जाता है AC को जादा काम करना परेगा और इसके चलते उसका compressor जादा run करेगा और आपका power consumption भी जादा होगा आगे बात करते है कुछ और electronic और electrical equipment के बारे में तो यहाँ पर बात करेगे टीवी और laptops को आप off करके रखेए जब भी आप उसे use ना कर रहे है तो ओई भी electronic gadgets को आप stand by mode में मत रखेए क्यों stand by mode में रखने से वो जादा power consume करता है एक और चीज बहुत important है हम लोग जादा ध्यान नहीं देते अगर आपके घर में water pump है तो आप जरूर एक water meter alarm install कीजिए आपकी water tank के उपर तो बहुत बार क्या होता है हम लोग जो है water pump को चला के रखते हैं जब भी हमको पता चलता है कि water excessive flow होते जा रहा है तब हम लोग जाके water pump को बंद करते हो ऐसे में जो water pump लाने का जो power consumption है वो जादा हो जाता है तो अगर आप water bitter alarm लगा के रखते हो तो जैसे ही आपका tank जो है फुल हो जाता है वो आपको notify कर देता है और उसी time में आप water tank को जो है बंद कर सकते हो और इससे आपका electricity consumption और power consumption बहुत ही हद तक कम हो जाता है आगे बात करते है कुछ और methods आपको natural light जादा यूज़ करना चाहिए और कोई भी lights को जो है वो switch off कर देना है अगर आप उसका इस्तमाल नहीं कर रहे हो तो दिन के दौरान आप जितना जादा हो सके natural light को यूज़ कीजिए अपने room की lights को बंद करके रखिए जब आप कर रहे हो कोई भी particular task करने के लिए suppose आप कोई भी चीज़ पर रहे हो और आपके पास एक table lamp है तो बिना पूरा घर का जो light है जो बहुत जादा power consume करता है वो जलाने से बहतर आप एक table lamp को ही जलाए जिसका power consumption जो है काफी कम होता है आगे बात करते है inverter technology appliances आपको जरूर inverter technology appliances खर आप inverter technology वाला कोई भी appliance खरीद रहे हो तो power consumption जो है काफी कम होता है around 10% से 30% power आप बचा सकते हो inverter technology appliances यूज करके आगे बात करते हैं install compact CFL light bulbs तो जो traditional light bulbs है यह ज्यादा electricity consume करता है और इनको बार बार replace भी करना पड़ता है वही पे अगर आप compact fluorescent light यानी CFL या फिर light amounting diode bulbs यानी LED bulbs यूज करते हो तो आप 25-80% electricity को बचा सकोगे और इनका जो life होता है वो 25 times जादा होता है compare to normal traditional bulbs तो अगर आप यह सब steps और process को follow करोगे जो हमने बताया अपने appliances के लिए या फिर जो general चीज़े हमने बताया तो आप काफी हद तक power consumption को reduce कर सकते हो अपने घर में तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर आपको कोई भी doubt है इस वीडियो से लेटेट तो नीचे comment ज़रूर करना electricity bill को बचाने के साथ साथ अगर आप अपने पैसे को बराना चाते हो तो आप share market में invest कर सकते हो तो इसमें invest करने का सबसे अच्छा जो तरीका है आप पहले एक free DMAT और trading account खोल सकते हो angel broking से तो मैंने इसका description में link देके रखा है वहाँ पे जाके आप ये DMAT और trading account खोल सकते हो और फिर अपना share market का journey शुरू कर सकते हो